नमस्कार दोस्तों, study with Pawan pradeep में आप सब लोगों का स्वागत है। चर्चा की जाएगी विश्व के प्रमुख घास स्थलों के बारे में। आइए चर्चा शुरू करते हैं। जैसे कि आप लोग जानते हैं, इस पृथ्वी पर या विश्व में कुल मिलाकर सात महाद्वीप हैं। इन सात महाद्वीपों में आठ से नौ आप लोगों को प्रमुख घास स्थलों को याद रखना होगा। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी America, Africa, Europe, Asia, Australia और साथ ही साथ आप लोग यहाँ पर देखेंगे अंटार्कटिका। तो कुल मिलाकर के सात महाद्वीप हैं। इन महाद्वीपों में आप लोगों को लगभग नौ से दस प्रमुख घास के स्थलों को याद रखना होगा। ये सबसे पहले हम यहाँ पर जो सबसे छोटा महाद्वीप है उसके घास स्थलों के बारे में जानते हैं। ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया की अगर बात करें तो ऑस्ट्रेलिया में एक प्रमुख घास स्थल है जिसका नाम है डाउन्स। डाउन्स या कहीं-कहीं पर आप लोगों को डांड भी लिखा मिल सकता है। कक्षा सात NCERT में डांड लिखा गया है। डांड या डाउन्स आप लोग याद रखेंगे ऑस्ट्रेलिया में। ऑस्ट्रेलिया के ठीक दक्षिण पूर्व में अगर आप देखेंगे तो न्यूजीलैंड है। न्यूजीलैंड की अगर बात करें तो यहाँ पर घास के मैदान पाए जाते हैं कैंटबरी। आप लोगों को लिखना होगा कि न्यूजीलैंड में पाए जाने वाले घास के मैदान हैं कैंटरबरी। आप लोग लिखेंगे न्यूजीलैंड में जो घास के मैदान पाए जाते हैं वो क्या हैं, कैंटरबरी। उसके बाद आप लोग आगे लिखेंगे, आगे हम चलते हैं अफ्रीका महाद्वीप की ओर। अफ्रीका महाद्वीप में अगर हम देखें तो अफ्रीका महाद्वीप में भी दो प्रमुख घास के मैदान पाए जाते हैं। उत्तर पूर्वी अफ्रीका की अगर बात करें तो उत्तर पूर्वी अफ्रीका में यहाँ पर उत्तर पूर्वी अफ्रीका में यहाँ पर सवाना घास के मैदान मिलते हैं, सवाना, सवाना घास के मैदान। जबकि दक्षिण की ओर देखें, दक्षिण अफ्रीका की ओर, तो यहाँ पर वेल्ड घास के मैदान पाए जाते हैं। आप लोग लिख सकते हैं वेल्ड। इस प्रकार से हमने दो महाद्वीपों के आ, खास स्थलों को याद किया। ये देखते हैं आगे यूरोप एवं एशिया में पाए जाने वाले प्रमुख घास स्थल। यूरोप एवं एशिया की अगर बात करें तो यूरोप एवं एशिया क्षेत्र में, यूरोप और एशिया के बीच के क्षेत्र में यहाँ पर स्टेपी घास के मैदान पाए जाते हैं। अगर आप लोगों से पूछा जाए कि स्टेपी घास के मैदान कहाँ पाए जाते हैं, स्टेपी घास के मैदान एशिया के उत्तर पूर्व में और यूरोप के कुछ भागों में फैले हुए हैं। और यूरोप एवं एशिया के साथ साथ हमें देखना होगा कि भारत के नीचे श्रीलंका है। श्रीलंका की अगर बात करें तो श्रीलंका में पटाना घास के मैदान पाए जाते हैं। आप लोगों से पूछा जाएगा कि पटाना घास के मैदान कहाँ पाए जाते हैं, तो आप लोग बता सकते हैं कि पटाना घास के मैदान श्रीलंका में पाए जाते हैं। इसके बाद हम देखें अमेरिका में, उत्तरी अमेरिका में, उत्तरी अमेरिका की अगर बात करें तो उत्तरी अमेरिका में भी एक प्रमुख घास का मैदान पाया जाता है जिसे पेरी के नाम से या पेरीज भी कहीं पर हो सकता है। पेरी, पेरी घास के मैदान कहाँ पाए जाते हैं? उत्तरी अमेरिका में, यूएसए एवं कनाडा के क्षेत्र में। उसके बाद हम आए दक्षिणी अमेरिका की ओर, तो दक्षिणी अमेरिका में सबसे अधिक अगर हम कहें या तीन घास के मैदान प्रमुख रूप से पाए जाते हैं। इसके ऊपरी या नहीं उत्तरी सिरे में अगर देखें दक्षिण अमेरिका के उत्तरी हिस्से में, तो इसके उत्तरी हिस्से में यहाँ पर लानोज या लानोज, लानोज या कहीं पर आप लोगों को लानोस भी लिखा हो सकता है या लानोज भी लिखा हो सकता है। लानोस घास के मैदानों की अगर बात करें तो यह वेनेजुला में मुख्य रूप से पाया जाता है। वेनेजुला के साथ साथ आप लोग कोलंबिया एवं गुयाना देश भी यहाँ पर पड़ते हैं, तो यहाँ पर याद रखेंगे। उसके बाद इसके इस तरफ हम देखेंगे ब्राज़ील देश है। ब्राज़ील देश में कंपास या केम्पास घास के मैदान पाए जाते हैं। आप लोगों से पूछा जाएगा कि कंपास या कंपोस घास के मैदान कहाँ पाए जाते हैं। कंपोस या कंपास घास के मैदान कहाँ पाए जाते हैं या केम्पास, कुछ भी आप लोगों को लिखा हो सकता है। जो कक्षा-7 NCERT ने दिया है वह कंपोस है। कंपोस घास मैदान कहाँ पाए जाते हैं? यह ब्राज़ील में या हम कह सकते हैं कि दक्षिण अमेरिका में पाए जाते हैं। इसके ठीक दक्षिण की ओर आएंगे आप लोग तो यहाँ पर पाए जाते हैं पंपास घास के मैदान। कंपास, पंपास घास के मैदान कहाँ पाए जाते हैं? कंपास और पंपास और लानोज घास के मैदान दक्षिण अमेरिका में पाए जाते हैं। आइए एक बार इन्हें फिर से देखें। जैसे कि हमने देखा।
उत्तरी अमेरिका में यूएसए एवं कनाडा क्षेत्र में पेरी घास के मैदान पाए जाते हैं, जबकि अगर हम बात करें दक्षिणी अमेरिका की तो यहाँ पर जो लानोस घास के मैदान है या कोलंबिया, गुयाना, वेनेजुला वेनेजुला आप लोगों को मोस्ट इम्पोर्टेंट याद रखना है। उसके बाद कंपास या कंपोस या केम्पास घास के मैदान आप लोगों ने ब्राज़ील में देखा था और साथ ही साथ कंपास घास के मैदान अर्जेंटीना में। उसके बाद आप लोगों ने स्टेपी घास के मैदान देखा। स्टेपी घास के मैदान यूरेशिया क्षेत्र में पाए जाते हैं। यूरेशिया मतलब यूरे, यूरोप, सिया सिया मतलब एशिया। यूरोप एवं एशिया में पाए जाने वाले प्रमुख घास स्थल को स्टेपी कहा जाता है। उसके बाद हमने दक्षिण अमेरिका में देखा यहाँ पर सवाना घास के मैदान और साथ ही साथ हमने वर्ल्ड घास के मैदान को देखा। श्रीलंका में हमने पटाना घास के मैदान और ऑस्ट्रेलिया सबसे नीचे है, जैसे कि आप लोगों ने देखा तो यहाँ पर डाउन्स घास के मैदान पाए जाते हैं। साथ ही साथ न्यूजीलैंड में कैंट कैंटरबरी घास के मैदान पाए जाते हैं। आशा करता हूँ कि आप लोग इन घास मैदानों को समझ गए होंगे और इन घास मैदानों को आइए देखें कि घास मैदान जो होते हैं दो प्रमुख प्रकार के होते हैं, या तो उष्ण कटिबंधी घास स्थल या शीतोष्ण कटी घास स्थल। उष्ण कटिबंधी घास स्थल मतलब जहाँ पर तापमान अधिक रहता है उस क्षेत्र के घास स्थलों को उष्ण कटिबंधी घास स्थल कहते हैं, जबकि जो भूमध्य रेखा से दूर या नहीं जहाँ पर तापमान कम रहता है ऐसे स्थलों को क्या कहते हैं, शीतोष्ण कटिबंधी घास स्थल कहते हैं। जैसे कि आप लोग यहाँ पर साढ़े तेईस कर्क रेखा देख रहे हैं और लगभग यहाँ पर आप लोगों को दिखाई देगा भूमध्य रेखा या विषुवत रेखा। अब विषुवत रेखा में जैसे कि आप लोग जानते हैं साल भर यहाँ पर सूर्य की किरणें क्या होती हैं, सीधी पड़ती हैं। अब जो विषुवत रेखा के आसपास के घास के मैदान होंगे तो वह निश्चित तौर पर उष्णकटि घास के मैदान होंगे। जैसे आप लोग उष्णकटिबंधीय घास के मैदानों में याद रखेंगे, तीन नाम आप लोगों को याद रखना है। नंबर एक लानोस, लानोस घास के मैदान क्या है, उष्णकटिबंधीय है। साथ ही साथ कंपास या कंपोस घास के मैदान क्या है, ये भी उष्ण कटिबंधीय हैं। और साथ ही साथ भूमध्य रेखा के आसपास सवाना घास के मैदान आप लोगों को दिखाई दे रहे हैं। ये तीन नाम आप लोगों को उष्णकटिबंधीय घास स्थलों के रूप में याद रखना है। और साथ ही साथ श्रीलंका का भी जो क्षेत्र है वह उपोष्ण कटिबंध में आता है। और इसके अलावा जो अन्य आप लोगों को पेरी है, स्टेपी है और साथ ही साथ कैंटरबरी है, डाउन्स है, पंपास है, वेल्ड है, ये सारे शीतोष्ण कटिबंधी घास स्थल हैं। घास स्थल जैसे कि आप लोग देखते हैं एक विस्तृत क्षेत्र में फैले हुए घास झाड़ियों को क्या कहते हैं, घास स्थल कहते हैं। जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे घास स्थल मुख्य रूप से दो प्रकार के होते हैं। ये हमने अभी देखा है, वे वन जो भूमध्य रेखा के किसी भी तरफ उग जाते हैं, भूमध्य रेखा के दोनों ओर से उष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों तक फैले हैं। यहाँ की वनस्पति क्या होती है, निम्न से मध्य वर्षा के क्षेत्रों में पैदा होती है। यह घास काफ़ी ऊंची होती है। जो उपोष्ण सॉरी उष्ण कटिबंधीय घास स्थलों की घास होती है वह तीन से चार मीटर तक की ऊंचाई की होती है। अफ्रीका का सवाना घास स्थल क्या है, इसी प्रकार का है, मतलब जहाँ पर तीन से चार मीटर ऊंची घास उगती है। अगर उष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों के प्रमुख यहाँ पर जो जानवर पाए जाते हैं उनकी बात करें तो हाथी है, जेबरा है, जिराफ है, हिरण है, तेंदुआ है। ये जानवर कहाँ पाए जाते हैं, उष्ण कटिबंधीय घास स्थलों वाले स्थानों में पाए जाते हैं। उसके बाद हम देखें उपोष्ण शीतोष्ण घास स्थल। शीतोष्ण घास स्थल क्या होते हैं, ये मध्य अक्षांशीय क्षेत्रों और महाद्वीपों के भीतरी भागों में पाए जाते हैं। और मध्य अक्षांशों में मतलब ध्रुवों और भूमध्य रेखा के मध्य वाले क्षेत्रों के आसपास लगभग ये पाए जाते हैं। यहाँ की घास आमतौर पर छोटी एवं पौष्टिक होती है। आप लोगों से प्रश्न ये भी पूछ सकता है कि कौन सी घास पौष्टिक एवं छोटी होती है या कौन सी घास लंबी होती है या सवाना घास किस प्रकार के घास के मैदान है। और शीतोष्ण घास स्थलों की बात करें तो यहाँ पर जंगली भैंस है, बाइसन है, एंटीलोप है, एंटीलोप है, इस प्रकार के जानवर यहाँ पर पाए जाते हैं। उसके बाद हम आइए देखें कुछ इसके प्रमुख जो रूप हैं आप लोगों को इस तरीके से लिखने होंगे। जैसे हमने देखा उष्णकटिबंधीय घास स्थल सवाना है, पूर्वी अफ्रीका में है, कंपोस है ब्राज़ील में है, वेनेजुला है लानोज में है। और शीतोष्ण कटिबंधीय घास स्थलों की बात अगर हम करें तो पंपास है या पैम्पास है अर्जेंटीना में है, पेरी है उत्तरी अमेरिका कनाडा क्षेत्र में है, वेल्ड है दक्षिणी अमेरिका में है, स्टेपी है मध्य एशिया या नहीं यूरेशिया के क्षेत्र में भी यह आता है।
एशिया और यूरोप के क्षेत्रों में आता है, डाउन है ऑस्ट्रेलिया में। इसके अलावा हमने कैंटरबरी, पटाना घास के मैदान देखे थे। आप लोगों को निश्चित तौर पर मानचित्र बना करके इन घास स्थलों को अगर आप लिख लेते हैं तो निश्चित तौर पर आप लोग इसे एक बार में ही याद कर लेंगे और निश्चित तौर पर आप कभी भी नहीं भूलेंगे। यह मेरा मानना है। अगर आप लोग मानचित्र बनाने में अधिक समय लगता है या नहीं बना पाते हैं, आप लोग इस तरीके से कुछ गोले रख सकते हैं अपने समझने के लिए और वहाँ पर आप लिख सकते हैं। जैसे यहाँ पर पेरी घास के मैदान है और साथ ही साथ यहाँ पर आप लिख सकते हैं लानोज और कैंपास और साथ ही साथ पंपास घास के मैदान, यहाँ पर सवाना एवं वेल्ड घास के मैदान और साथ ही साथ यूरेशिया क्षेत्र में स्टेपी या मध्य एशिया में भी आप कह सकते हैं स्टेपी घास के मैदान और ऑस्ट्रेलिया में डाउन डाउन या डान घास के मैदान पाए जाते हैं। जबकि आप न्यूजीलैंड के कैंटरबरी और श्रीलंका के पटाना घास स्थलों को भी इस तरीके से दर्शा सकते हैं, जो आप लोगों को आसानी से याद रहेंगे और अपने प्रतियोगी परीक्षा में गलत नहीं होगा। आइए देखें इसके कुछ प्रमुख प्रश्नों पर हम देखते हैं। आप लोगों को सम्मिलित करना है। पंपास घास के मैदान अभी आप लोगों ने जैसे कि देखा था, पंपास घास के मैदान अर्जेंटीना में पाए जाते हैं। साथ ही साथ डाउन्स, डाउन्स की अगर बात करें तो हमने देखा था डाउन सबसे नीचे, मतलब सबसे डाउन में कौन सा महाद्वीप है, ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है। स्टेपी, स्टेपी की अगर बात करें तो यह उत्तरी एशिया, यहाँ पर देखिए कहीं पर मध्य एशिया NCERT में जो दिया गया है मध्य एशिया दिया गया है, जबकि क्षेत्र फैला हुआ है वह यूरेशिया के क्षेत्र में, यूरोप और एशिया के क्षेत्र में, और उत्तरी एशिया भी आप कह सकते हैं। तो आप लोगों को परीक्षा में किस तरीके से प्रश्न पूछा जा रहा है वो ध्यान रखना होगा। पेरी उत्तरी अमेरिका में। उसके बाद एक और प्रश्न है कि किस क्षेत्र के चारागाह को वेल्ड कहा जाता है। वेल्ड जैसे कि आप लोगों ने देखा दक्षिण अमेरिका में, अफ्रीका में क्या पाए जाते हैं, वेल्ड घास के मैदान पाए जाते हैं। फिर से आप लोगों को सम्मिलित करना है। वेल्ड अभी देखा आप लोगों ने अफ्रीका में, कैंटरबरी न्यूजीलैंड में, लानोज वेनेजुला में, कैंपास ब्राजील में। आइए देखें उसके बाद सवाना घास का मैदान कहाँ है। जैसे आप लोगों ने देखा था कि सवाना घास का मैदान अफ्रीका में है, जो 3 से 4 मीटर तक लंबा लंबे होते हैं ये घास लंबा होता है। निम्नलिखित में से किस देश में पंपास घास के मैदान पाए जाते हैं? अभी आप लोगों ने देखा था कि अर्जेंटीना में पंपास घास के मैदान पाए जाते हैं। इस प्रकार से ये चर्चा थी, हमने इसे दो से तीन बार रिवाइज भी कराया। आसानी से आप लोग अपने परीक्षा में अब इन प्रश्नों को कर लेंगे। इसी आशा के साथ अगर आप लोगों को यह वीडियो अच्छा लगे तो अपने अधिक से अधिक मित्रों के साथ शेयर कीजिएगा। हम जल्द ही एक और बेहतरीन चर्चा के साथ आपके सामने उपस्थित होंगे। तब तक के लिए यूं ही आप हमारे साथ बने रहें। जय हिंद, जय।